Good morning student, hope you all are well and good. We are going to start with our fourth chapter, बहाद्दर दिप्पी. So student, सब्तो पहला में तो अनुए दसना चोंदी हां कि जो साड़े देश दे फौजी जवान हुन दे हां, वो साड़े लेई राबदा रूप हुन दे हां, क्योंकि उखो सरहद्दां ते खड़के अपने देश दी राखी कर दे हां, ते तुसी इस पार्ट विच ए जानोंगे कि देश देड़े बहाद्दर फौजी है, उनना दे कुर्बानियां पर जीवन वारी, कुर्बानियां हों कितना कर दे अपने देश देलिए, ते ओ देशली कुर्बानियां कर दे कर दे कितना शहीद हुन देया, ते इनना एड़ फौजियां दे परिवार है, उखो किन्या मुश्किलांदा सामना कर दे हां, सो इस पार्ट विच भी असी आज इक फौजी ते उस दे परिवार बारे पढ़न जा रहे हां सो शुरू कर दे हां पार्ट बहादर दिपी दिपी बचे पंजमी जमात विच पढ़ दी सी उस दे पिता जी इक फौजी सान हुणो हो 9 साल दी हो चुकी सी ते उहो पढ़ाई विच लाइक सी इथे बचे लाइक दा मतलब है हुश्यार लाइक दा मतलब है हुश्यार ते उस दे डड़े दे आपक सी बचे उस नल बहत प्यार कर दे सान ओ भी पढ़ाई मन लाके कर दी सी हाले दिप्पी पंजमी जमात विची होई सी कि उसदी मा रब कोल चली गी पाव की गुजर गई सी उसदी दादी ने उसदा पालन पोशन किता जिदन मा मरी सी उसदी उसदे पिता जी जम्मू कश्मीर विच कारगिल्दी लड़ाई लड़ रहे सन जोकी पारत पाक से नामा हो रही सी पारत ने कारगिल्दी लड़ाई ते जित हासल कर ले सी इसे खुशी विच दिप्पी दे पिता जित के खुशी-खुशी कर परती सन इथे बच्चे परते दा मींज है वापिस आए पाव की योह कर वापस मुडे सन उना ने अंद्या ही अवाज दिती दिपी पुत्तर तेरी मम्मी कित्थे है तेरे दादाजी कित्थे हान मैंनू कोई वी नजर नहीं आ रहे हा उस वेले दिपी अंदर बैठी सी पिता दे अंदी आहड तां उसने सोन लई सी परंतु जान दा होंसला नहीं सी पैर्या उडर रही सी कि उखो अपने पिता दे सामने किस तरा जाए जदो उखो अंदर गये तां दिपी दोड के उन्ना नाल लेप्ट गई लेप्ट गई मींज बचे चिमबड गई पाव कि उखो उन्ना दे गले लाग गई उन्ना नू चिमबड गई ओकीनी देर ही रुंदी रही दिपी चुप ही नही सी हू रही जद नू दिपी दे दादी वी अंदरो आई ओ भी अपने पुत नू वेह के पुबबा मार के रोंड लगी प्रंतु फौजी नूँ सामझ नहीं सी आ रहा कि ये कारण की है ज़ाद उसने अपने सामणे अपनी पत्नी दी फोटो ते हार पाया विख्या ताहू खड़े दा ही खड़ा रहा गया पाव की बहुत हरान हो गया इत्थे खड़े दा खड़ा रहा गया means बच्चे हैरान रह जिस दिन फौजी जांगदे मैदान विच गया सी उस दिन हर जीत बिल्कुल ठीक सी उसने किसे किसम दी कोई बिमारी नहीं सी ए सोच देया उसने अपनी मानों पुछिया ए पाणा की में बापरिया पाव की ये है कि दा हुया पता नहीं पुत दादी ने किया क्योंकि पैर नों सिर्फ ए होई केहा कि मेरी चाती विच दर्द है मैं उसे विले डक्टर नों बुला ले आई जरो डक्टर आया तां ओ दर्द नल तड़ रही सी डक्टर ने टीका लाया प्रन्तु दर्द ना थम्या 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 ना मींस बच्चे थे हैगा रुक्या पाव की उस दर्द सी ओहो नहीं रुक्या असी गुवांटियां दी कार मंगवाई ते इस नू शेहर नू ले आ तुरे हस्ताल पहुंच देया ही काफी निटा आल जही हो चुकी सी पाव की कमजोर हो चुकी सी इथे निटा आल दा मींस है बच्चे की ओहो कमजोर हो चुकी सी पहीव ने वेखिया ते आक्सीजन वगेरा लगा दिती बस कुझी ही मिंटा बाद इसने एक हटकोरा जिहा लिया हटकोरा मींस बच्चे आप जदों ओखा सा लेंदे हां उसनू हटकोरा कहन दे हां हटकोरा मींस ओखा सा डक्टर साहिव ने वेखिया ते आक्सीजन वगेरा लगा दिती बस कुझी ही मिंटा बाद इसने एक हटकोरा जिहा लिया मेरे ते दीपी वाल प्यार ना वेखिया ते प्राण त्याग दिती पत्नी दिया जही दर्दनाख वित्या सून के फोजी दिया अक्खा छलक आया पाव की ओधी अक्खा विच हंजू आ गए ते उसने अपनी प्यारी पत्नी नाल बिताया एक की कपल याद ओन लगा उसनू याद आया कि जदो लडाई नू जान लगा सी तो उसने कहा सी कि द दुश्मना दा डट के मुकाबला करियो पावचे जड़ा ए वर्ड है गे ए दिपी दिमाने अपने पती नू कहे सी कि दुश्मन दा डट के मुकाबला करियो साड़े सारे यादिया दुवामा थोडे नालहान जंग जितके मुडना कार्दा रता ख्याल ना करना मैं सब जांग जितके अपना वादा पूरा किता है प्रन्तु तु अपना वादा नहीं निबाया एथे निबाया मींज बचे पूरा किता पावकी ओ अपनी पत्नी नू कहा रहा सी कि जांग जितके उसने अपना वादा निबाया है प्रन्तु ओ उसनू विच विच कार छाड के च वालसी अपने पुब्बे मारदा पापानू दिपी ने आगे चुप कराया वो कह रही सी कि पापा मैं तो हाड़ी बहाद दर बेटी हां मैंनू मम्मी दी कमी ता महसूस हो वेगी प्रन्तु मैं पड़ लिखके मम्मी पापा दा नारोशन करांगी पिता पुत्री दा प्यार ते गल्ला सुन के दूर खड़ी दादी दियां अखा विच हंजू आ गए प्रन्तु इस खुशी दे हंजू सन उस दिन उसने एवी फैसला किता कि ओ दिपी नू उस दी मम्मी दी कमी महसूस नहीं होन देवेगी पावो सोच रही सी ही कि ओहो उस दी मम्मी दी कमी महसूस नहीं होन देवेगी ते उसनों मावांग प्यार करेगी उस दी हार इच्छानों पूरी करन दी कोशिश करेगी उस दिन तो ही दिपी होर मन लाके पड़ाई करन लगी हर्जमाद विच्चो चंगे नंबर लाके पास होन लगी अपनी मेनत ते दादी ते पापा दी प्रेणा सदगा अज दिपी ने बीए पास कीती उसने आई एस दी प्रिख्या दिती जिस विचो हो नैशनल पदर ते पहले स्थान दे आई जो हो जिले दी डिप्टी कमिशनर है सारे उसनों चुक चुक के सलाम मा कर दे हान सो बच्चे इस कहानी तो सानु की सिख्या मिल दी है कि सानु कदे भी मुश्कला तो कबरोणानी चाहिदा सानु भादर बनना चाहिदा है ते मल लाके पड़ाई करनी चाहिदी है ते चंगे नंबर लेयाके अपने मापयोदा नाम रोशन करना चाहिदा है सो बच्चे एसी अपना पार्ट भादर दिपी तुसी इस पार्ट में दोबारा पढ़ना है ते चंगी तरह याद करना है ते इस दे प्रशन उक्तरानूवी याद करना है सो थेंक्यू सो मच बच्चे, have a great day